Hi guys, welcome back to my YouTube channel. और मेरे पीछे आप देख रहे होंगे मेरी फेवरेट चीज़ याच, इसका नाम है रीफ चीफ। खैर छोड़िए, बात करते हैं जो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को Rishi Sunak का स्टेटमेंट आया है जो थोड़ा सा नेगेटिव है इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए जो यहाँ पे स्टडी करने आना चाहते हैं। सर कि जो इंटरनेशनल स्टूडेंट है और उनके साथ में आने वाले डिपेंडेंट है उन सभी पे थोड़ा सा स्टॉपेज लगाया जाएगा क्योंकि उनकी नेट रिक्वायरमेंट पूरी हो चुकी है। Last year five lakh four thousand student according to their data आए हैं यूके में स्टडी करने के लिए अब्रॉड से। तो ये five thousand five lakh four thousand जो स्टूडेंट हैं ये लिवरपूल सिटी है उसकी पॉपुलेशन से ज़्यादा है। ट्वेंटी थ्री से टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से थोड़ा कर्बिंग हो जाएगा इंटरनेशनल स्टूडेंट का वीज़ा लेने के लिए, study visa और उनके डिपेंडेंट का। जी हाँ दोस्तों, जो उन्होंने कहा है अपने स्टेटमेंट में, जो आप स्क्रीन पर पढ़ पाएंगे स्टेटमेंट, और ये जो स्टेटमेंट है मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां जाके खुद से स्टडी कर सकते हैं जो भी उन्होंने बोला है अपने स्टेटमेंट में। तो उनका कहना है कि टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से जो लोअर क्वालिटी स्टडीज़ हैं, लोअर क्वालिटी स्टडीज़ जो है उनकी कोई डेफिनेशन फिक्स नहीं की है Rishi Sunak ने कि भाई ये लोअर क्वालिटी स्टडी है, इनमें आपको वीज़ा नहीं मिलेगा। अकॉर्डिंग टू मी, जैसा मैं सोचता हूँ, लोअर क्वालिटी स्टडी का मतलब है लोअर फीस जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे कि किसी का टेन थाउजेंड पाउंड से नीचे का फ़ीस है और वो उसमें एडमिशन लेके यहाँ पे आते हैं और अपने डिपेंडेंट को भी साथ में लाते हैं, तो वो जो वीज़ाज़ हैं स्टडी वीज़ाज़, उसमें थोड़ा कह सकते हैं बंद हो सकते हैं वो वीज़ाज़। हायर स्टडी के लिए आना पड़ेगा, मास्टर्स के लिए, जो महंगे महंगे कोर्सेज़ हैं। उसका रीज़न ये हो सकता है कि जब आप यहाँ पे आएंगे तो इकोनॉमी को बूस्ट करते हैं आप, यहाँ की इकोनॉमी को, सीधी सी बात है। तो लोअर क्वालिटी स्टडीज़ में आप आ रहे हैं, आप ना तो इकोनॉमी बूस्ट कर रहे हैं और दूसरा आप उनके जो फैसिलिटीज़ हैं उनको ले रहे हैं, पी एस डब्ल्यू ले रहे हैं, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम उनके लिए होता है। और दूसरा रीज़न इसका ये भी है कि आपके यहाँ आने से जो डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ती है वो करनी पड़ती है ब्रिटिश स्टूडेंट को, तो ऐसा ना हो इसलिए वो क्या कर रहे हैं कि जो हायर क्वालिटी स्टडीज़ हैं, जो महंगी महंगी स्टडीज़ हैं, उनका ही अब वीज़ा मिलेगा, ऐसा मैं सोच रहा हूँ। ऐसा कोई डेफिनेशन नहीं है फिक्स, क्योंकि शायद ऐसा होगा कि भाई महंगी स्टडीज़ दी जाएं इंटरनेशनल स्टूडेंट को ताकि पैसा भी आए और ज़्यादा प्रॉब्लम भी फेस ना कर, करनी पड़े ब्रिटिश स्टूडेंट को। और दूसरी बात दोस्तों, जो यहाँ की होम सेक्रेटरी हैं सुएला ब्रेवमैन, उन्होंने भी कहा है कि मैं ऑलरेडी कंप्लेंट की थी इस चीज़ के बारे में कि जो इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं उनके जो यहाँ के एक्सपेंसेस वो नहीं अफोर्ड कर पाते हैं, जिसकी वजह से वो प्रॉब्लम क्रिएट होता है उनके लिए भी और यहाँ के लोगों के लिए भी, ब्रिटिश लोगों के लिए भी। प्रॉब्लम इसलिए क्रिएट होता है कि वो जॉब ढूंढने लगते हैं फिर, जिससे ब्रिटिश लोगों को जॉब नहीं मिल पाता क्योंकि वो ले रहे हैं कम पैसे में, वो काम कर रहे हैं कहीं भी। तो ये ये है लिविंग एक्सपेंसेस ना अफोर्ड कर पाने की वजह से लोअर स्टडी में ले लेते हैं और अपने फंड वगैरह शो करके यहाँ पे आ जाते हैं। तो ये एक रीज़न हो गया उनका कि जो कर्बिंग की जानी चाहिए इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए जो लोअर क्वालिटी स्टडी के बिहाफ पे यहाँ पे आ जाते हैं।
अब वो बोलते हैं कि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बैंकरप्ट हो सकती हैं, उनको फाइनेंशियल क्राइसिस फेस करना पड़ सकता है अगर ऐसा होता है तो। ऑब्वियसली बात है कि बाहर से स्टूडेंट नहीं आ रहे हैं और पैसा नहीं आ रहा है यूनिवर्सिटीज़ के पास में, बैंकरप्ट तो होना लाजमी बात है। इसकी वजह से जो ब्रिटिश स्टूडेंट हैं उनकी भी फ़ीस बढ़ जाएंगी। लेकिन जैसा कि वो जानते हैं कि नेट इमिग्रेशन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, तो यहाँ पे आने के बाद भाई अकोमोडेशन भी देना होता है, प्लेसमेंट भी उनको देना होता है। पी एस डब्ल्यू दे रहे हैं तो पी एस डब्ल्यू के बिहाफ पे काम भी उनको देना होगा। दो साल के लिए काम किसी को देंगे और पाँच लाख स्टूडेंट को यहाँ पे काम देंगे तो ब्रिटिश लोग कहाँ जाएंगे काम करने? तो ये एक प्रॉब्लम हो सकता है। इसकी वजह से नेट इमिग्रेशन को कम किया जाएगा, थोड़ी टाइटनेस की जाएगी स्टूडेंट वीज़ा और dependent visa में जो लोअर क्वालिटी स्टडी पर यहाँ पे आते हैं। तो थोड़ा सा आ, अपना यूनिवर्सिटी अगर आप अप्लाई करने वाले हैं, जिनको जनवरी इंटेक मिल चुका है, वीज़ा आ चुके हैं, वो बहुत लकी हैं, लेकिन मई इंटेक में शायद प्रॉब्लम होगा। तो यूनिवर्सिटी चूज़ करें, अच्छा करें। ज़रूरी नहीं कि आप london ही आएँ, तो आउटसाइड भी जाएं, अपने हिसाब से चूज़ करें यूनिवर्सिटी, क्योंकि अब थोड़ा टाइटनेस होने वाली है, क्योंकि ऋषि चाचा जो आए हैं अपने, हालांकि उनके जीन इंडिया से हैं, लेकिन ऐसा कुछ लग नहीं रहा, क्योंकि आजकल जो है यहाँ पे जो मेयर हैं यहाँ के, जो पाकिस्तान से हैं, सदीक उनका नाम है, और होम सेक्रेटरी हैं सुएला ब्रेवमैन, और जो आपके पी एम हैं वो इंडिया के जीन रखते हैं। तो सभी यहाँ पे काम के हिसाब से जाने जा रहे हैं, ना कि अपने ब्लड रिलीजन के हिसाब से। ऐसा नहीं है कि Rishi Sunak इंडिया से हैं तो भाई इंडिया के लोग आ जाओ, ऐसा नहीं है। बस यहाँ जो वो अच्छा काम कर किया है उन्होंने, तो उसी की वजह से वो पी एम बने हैं और वो अच्छे डिसीजन भी लेने वाले हैं आगे। तो थोड़ा हिसाब से रहना होगा, क्योंकि जो फाइव लाख और फोर थाउजेंड स्टूडेंट ऑलरेडी आ चुके हैं यहाँ पे, और जो नेट इमिग्रेशन था उनका उससे ज़्यादा ही आ चुके हैं, तो थोड़ा टाइटनेस तो करनी पड़ेगी। और दूसरी बात बात करते हैं रिफ्यूजीज़ की, जो डोंकी पे आते हैं, अफ़गानिस्तान से जो आते हैं डोंकी। डोंकी का मतलब है जो बजरंगी भाईजान, किसी ने मूवी देखी होगी तो तारों के नीचे से जो बजरंगी भाईजान गए थे उसको डोंकी बोलते हैं। तो वो भी more than four thousand forty thousand people आ चुके हैं यहाँ पे ऑलरेडी लास्ट ईयर, जो कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद से अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है यहाँ पे यूके में इमिग्रेशन और रिफ्यूजी का आने के लिए। और वो यहाँ पे आके क्या करते हैं कि सभी को पता होगा कि सस्ते मजदूर होते हैं, सबको लेबर चाहिए सस्ता। ऐसा यहाँ ही नहीं, यू एस ए में भी ऐसा होता है कि सबको सस्ते मजदूर चाहिए। फिर यहाँ पे आते हैं, दस बारह साल काम करते हैं, असाइलम अप्लाई करते हैं, अपना एक केस फाइल करते हैं, उसके बाद उनको वीज़ा मिल जाता है। तो आ, सभी चीज़ें ठीक हैं, लेकिन इससे फेस करना पड़ता है प्रॉब्लम ब्रिटिश लोगों को, क्योंकि ब्रिटिश जनरेशन भी आ रही है, उसको भी काम चाहिए। क्यों नहीं चाहिए? काम सबको चाहिए, उनको भी तो पैसा कमाना है। तो बाहर से लोग आएंगे तो प्रॉब्लम होगा ना, उनके उनके लिए कंपटीशन बढ़ेगा। तो इसलिए थोड़ा सा सोच समझ के Rishi Sunak ने ये फैसला लिया है। तो गाइज़ I hope आपको बात समझ में आई होगी कि कैसे आपको यूनिवर्सिटी चूज़ करना है, क्योंकि अब रिजेक्शन आने वाले हैं। जैसे कनाडा से रिजेक्शन आ रहे हैं, अब यूके से भी आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो थोड़ा सोच समझ के अपना प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग करें, अपना गैप है वो कैसे शो करना है आपको, वो स्ट्रॉन्ग करना होगा आपको, और आ, पैसे का भी आपको मैनेज करना होगा, फ्रॉडबाजी से बचना होगा। एजेंटों के थ्रू जाते हैं कि डिपॉजिट दे के आ गए, वो डिपॉजिट का सिस्टम अब बंद होने वाला है I think so, क्योंकि जैसा लग रहा है जो टाइटनेस ऋषि चाचा दिखा रहे हैं उसकी वजह से। तो I hope आपको समझ में आया होगा। तो गाइज़ अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर वीडियोस आपको इन्फॉर्मेटिव लगते हैं तो इनको दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, मुझे भी अच्छा लगता है कि कोई मेरी वीडियोस को लाइक करता है। ओके गाइस, वीडियोस को लाइक करें। अगर आपको कुछ पूछना है तो पर्सनली मुझे डी एम करें इंस्टाग्राम पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा इंस्टाग्राम का। ओके गाइस, तो आज के लिए बस इतना ही। और मेरी फेवरेट चीज़ मेरे पीछे है, रीफ चीफ इसका नाम है, मुझे बहुत पसंद है याच देखना। यूनिवर्सिटी मेरे बिहाइंड the this building है, तो यहाँ से मुश्किल से दो मिनट का वॉक है यूनिवर्सिटी के लिए। मुझे यहाँ टाइम बताना पसंद है। अगर किसी भाई को मुझसे मिलना हो तो वेडनेसडे थर्सडे मैं यहीं मिलता हूँ कैनरी वॉक में, वो मुझसे मिलने आ सकते हैं जो london में है। Okay guys, thank you very much मेरी वीडियोस को लाइक और सपोर्ट करने के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, टेक केयर।